नमस्कार, मैं हूँ शिवा पुरोहित और आप हैं इस वक्त SAGAR TV NEWS के साथ। मेरे साथ आज एक मेहमान हैं, सागर के शानदार युवा हैं, समाज सेवा के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, ज़ीशान शेख। BBM नाम के एक संगठन से जुड़े हुए हैं, सागर के उसके प्रेसिडेंट हैं। BBM ब्रदरहुड बाय मुस्लिम्स नाम का ये संगठन है और समाज सेवा में लगातार काम कर रहे हैं। हमारा जो प्रोग्राम था, स्पेशल प्रोग्राम 10 का दम, उसका भी ये हिस्सा थे। ज़ीशान शेख को आज स्टूडियो में इसलिए बुलाया है चूंकि ये मुस्लिम हैं और युवा हैं, तो सागर के मुस्लिम युवा इस चुनाव को लेकर क्या सोच रहे हैं, हम ज़ीशान के जरिए जानने की कोशिश करेंगे। ज़ीशान, ये चुनाव को लेकर क्या सोच रहा है मुस्लिम युवा?
मुस्लिम युवा आप जहाँ तक देख रहे हैं, आपको भी पता है और सदियों से चला आ रहा है कि पिछड़ी कौम माना जाता है मुसल मुसलमानों को। तो मतलब लोगों की थिंक है और मुसलमानों की भी। इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि पढ़ाई की कमी है, एक तो एजुकेशन की कमी है, ऊपर से समझदार ज़्यादा ना होना, ऊपर से जो नेता है वो गुमराह कर लेते हैं। मगर जहाँ तक अभी मैंने जो अभी सर्वे किया है, मैं घूमता रहता हूँ पूरे शहर इलाकों में, तो मैंने ये जाना है कि सागर में जो मुसलमान है, मुसलमान मुस्लिम वोटर है, अब वो थोड़ा जागरूक हो रहा है और जागरूक हो रहा है, अब उसको पता है किसको वोट करना है किसको नहीं करना। तो सीधा मुद्दा है मेरा भी और बहुत से लोगों का, सागर मुसलमानों का, कि जो विकास करेगा वोट उसे देंगे।
जो विकास करेगा मुस्लिम युवा उनको वोट देंगे। लेकिन ज़ीशान, तुमसे सीधा सवाल ये है कि आज़ादी के बाद से एक शब्द बड़ा उपयोग किया जाता है, जैसे ही चुनाव आते हैं मुस्लिम वोटर्स को वोट बैंक कहा जाता है, मुस्लिम वोट बैंक। ये, ये जो शब्द है कि मुस्लिम वोटर जो है वोट बैंक है, वो किसी एक पार्टी कहता हमारा वोट बैंक है, कोई कहता हमारा वोट बैंक नहीं है, कोई कहता हमारा वोट बैंक हो गया है। तो अब आपका क्या कहना है कि वोट बैंक शब्द ठीक है, क्या कहना?
जी, मैं भी मानता हूँ, क्योंकि पार्टियों ने आज़ादी के बाद से सिर्फ मुसलमान को वोट बैंक की तरह यूज़ किया है। चुनाव वो बोलते नहीं है कि सब्जी में पड़ा गरम मसाला के पत्ता है मुसलमान, कि चुनाव के टाइम पे आता है फिर बाहर निकाल के फेंक दिया जाता है। तो सभी पार्टियों ने सिर्फ वोट बैंक की तरह यूज़ किया है मुसलमानों को, कभी कोई बेनिफिट तो दिए नहीं है, सिर्फ वोट बैंक ही माना है पार्टियों ने।
तो ज़ीशान, अब हमारा सवाल ये है आपसे अगला, <coughs> जो होता आया वो होता आया, चूंकि बात सागर की हो रही है, आप जैसे युवा आने वाले चुनाव में अपनी क्या भूमिका रहेगी आप जैसे युवाओं की?
हम लोग की BBM टीम की डिस्कशन चल रहा है और भी मेरे मोहल्ले में और जो कनेक्टिविटी में दोस्त लोग दोस्त लोग जुड़े हैं, सागर के हों या अदर बाहर के हों, तो सिर्फ एक बात पे बात होती है कि अपनी कौम को, मतलब जो मुसलमान है, जो पढ़े लिखे लोग हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक करना है और उनको साथ मिलके जो अनपढ़ लोग हैं, जो पढ़ नहीं पाए हैं, उनके लिए भी जागरूक करना है। जागरूकता ऐसी कि मुसलमान जो पढ़े लिखे हैं या फिर अनपढ़ हैं, वो ऐसे जागरूक हों कि वो समझे कि किसको वोट देना है और कोई उनको यूज़ कर रहा है। जैसे नेताओं का ऐसा है कि वो यूज़ करते हैं, वो जैसा बोलेंगे वो बातों में आ जाते हैं, क्योंकि भाई उनका कोई जो बहुत गरीब है, पढ़े लिखे नहीं है, निचले तबके के हैं बिल्कुल, उनका क्या रहता है कि भाई कोई ने वादा कर दिया कि हम ये करवाएँगे, आ गए वो करवाने लगे तो उनने वो उनकी बातों में आ गए, उनने वोट दे दिया।
हम्म। जी।
अब भर चुनाव के बाद वो वहाँ जाएगा और जब वो जाता तो उसकी सुनी नहीं जाती है।
सही बात।
तो हम लोगों का अभी मूड सबका यही चल रहा है, पहले तो अपनी कौम और दूसरे लोगों को भी जागरूक करें कि सही व्यक्ति का चुनाव करें, उसके बाद फिर आगे देखें।
हम्म। जीशान, क्या मुद्दे होंगे इस बार? इस बार के युवा का क्या मुद्दा होगा सागर के लिए जिस पे चुनाव लड़ रही हैं पार्टियाँ, तो आपके हिसाब से क्या मुद्दा होना चाहिए?
अक्सर चुनाव में एक ही मुद्दा रहता है, रोड, बिजली, पानी। अब ये मुद्दा हो चुका है पुराना। अब सागर का, मैं सागर का बताऊँगा, मैं बाहर का नहीं बोलूँगा। सागर का युवा चाहता है रोजगार, जी रहन सहन का तरीका, मतलब एक ऐसा सागर चाहिए हम लोग को जो लोग जाने बाहर से।
जी।
अभी सागर में लोग बाहर से कोई आ जाते हैं तो अगर अपन कोई मेहमान अपने आए तो उनको घुमाने कहाँ ले जाएँ, सबसे बड़ा मुद्दा क्या है अपने यहाँ।
कहाँ ले जाए, बहुत
अब बाहर अपन जा रहे हैं तो अपन, और एक बात ये, एक वजह ये भी है कि जो पैसा है अपना अपने सागर से बाहर जा रहा है, क्योंकि अपने सागर में ऐसी कोई साधन ही नहीं है कि बाहर से अपने यहाँ आए पास।
पैसा है, सही बात।
तो पूरे सागर के जितने भी युवा वोटर्स हैं, सबका एक ही मुद्दा है, विकास। विकास, रोड, बिजली, सड़क नहीं, ये पुराना मुद्दा हो चुका है। हमें चाहिए फैक्ट्री, IT park चाहिए, जिससे सागर के रोजगार मिले युवाओं को।
जीशान, आईटी पार्क अच्छा याद दिलाया जीशान ने। जीशान ने आईटी पार्क की लड़ाई कंधे से कंधा मिलाकर लड़ी मेरे साथ। और जीशान वो शख्स थे, जीशान की पूरी टीम, कि सुबह बुलाओ तो सुबह और शाम बुलाओ तो शाम, हर वक्त 24 घंटे तैयार रहते थे आईटी पार्क आंदोलन को लेकर। जीशान, आईटी पार्क कांग्रेस ने कहा, कमलनाथ ने मंच से कि आईटी पार्क जो है सागर में होगा, राजकीय विश्वविद्यालय होगा, लेकिन उनका जो मैनिफेस्टो आया या उनका जो वचन पत्र आया उसमें उसका जिक्र नहीं, बुंदेलखंड का ही जिक्र नहीं।
ये नेताओं की पुरानी आदत रही है, चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो या अदर कोई सी पार्टी हो, वचन पत्र में तो बहुत सब लिखा जाता है, मगर उसका चुनाव के बाद कुछ अमल में नहीं लाया जाता है। तो ये भी एक जुमला साबित होगा बीजेपी मोदी की तरह। उन्होंने बोल दिया था, क्योंकि तब चुनाव का माहौल चला था, आईटी पार्क का मुद्दा उछला था, तो उन्होंने बोल दिया था। मेरे हिसाब से तो जब उन्होंने वचन पत्र में ही नहीं लिखा तो आगे कुछ होना ही नहीं है।
चलिए, जीशान से बात की कि आखिर मुस्लिम युवा और ख़ास करके जो नए वोटर्स हैं और जो युवा हैं उनका क्या सोचना है इस चुनाव को लेकर। हालाँकि जीशान ने अपना पक्ष रखा है कि इस बार जो है वोटर्स हैं वो समझदारी के साथ वोट करेंगे, उसको चुनाव करेंगे जो विकास करेगा, जो विकास की बात करेगा और जो उन्हें सच्चा लगेगा। ये थी हमारी खास पेशकश। इस पेशकश के ज़रिए हम सागर की तमाम हस्तियों को, सागर के तमाम जागरूक लोगों को, जानकार लोगों को और ज़िम्मेदार लोगों को यहाँ बुलाएँगे, उनसे चर्चा करेंगे कि आखिर उनके हिसाब से ये विधानसभा चुनाव कितना ज़्यादा, उनके लिए कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये थी हमारी खास पेशकश। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।